दोस्तों फंगल इंफेक्शन का पूरी दुनिया में पाये जाना आजकल बेहत ही सामाने बात हो गई है किसी भी इंसान को फंगल इंफेक्शन की समस्या तब होती है जब कोई फंगस शरीर के किसी खास हिस्से पर कबजा जमा लेता है और हमारे शरीर का immune system उससे निपटने में सक्षम नहीं होता और इसलिए हमें anti-fungal medicines का साहरा लेना पड़ता है जैसे tablet, capsule, oignments या फिर creams fungus पारिश या नमी के समय पर सबसे ज़्यादा active होते हैं इसलिए अगर आप भी fungal infection से परिशान हैं तो ध्यान रहे कि आप कीले बिल्कुल भी ना रहे दोस्तो इस वीडियो में हम जानेगे mankind company के candy force capsule के बारे में सारी जानकारी जैसे कि इसमें क्या मिला हुआ है, ये कैसे काम करती है, इसे लेते समय हमें डाइट में क्या लेना चाहिए और क्या नहीं इसके side effects क्या क्या हो सकते हैं, इस medicine को हमें कैसे और कब तक लेना चाहिए कि ये infection हमें वापस ना हो और आखिर में हम जानेगे इस capsule से जुड़ी हुई गलत जानकरी हैं जिस वज़े से ये लोग उपर पूरी तरह काम नहीं कर पाती दोस्तों अगर आपको भी इस तरह की वीडियोज देखकर अपना medical knowledge बढ़ाना अच्छा लगता है तो इस चैनल को subscribe जरूर कर लें यहां हम बताते हैं medical store पर मिलने वाली सभी चीजों के बारे में सही जानकरी वो भी सरल से सरल तरीके से फ्रेंट्स यह capsule दो वेरियंट में आता है 100 mg और 200 mg जिसके अंदर इट्राकोनजोल मिला हुआ होता है जो कि एक antifungal compound होता है इसका dosage सभी के लिए अलग-अलग हो सकता है यानि आपकी condition देखकर आपका doctor ही बता सकता है कि आपको कितना लेना चाहिए गाइस इट्राकोनजोल शरीर के अंदर जाते ही argosterol का production बंद कर देती है जो कि fungus की cell wall यानि outer layer का सबसे important हिस्सा होता है जिससे fungus की मात्रा शरीर में कम होने लगती है और fungus से infected area repair होने लगता है दोस्तो इट्राकोनजोल capsule acidic environment में सबसे जल्दी absorb होता है इसलिए ध्यान रहे candy force capsule लेने से पहले खाने या नाश्ते में acidic fluids जैसे orange juice, tomato का सूप या नीमबू पानी का सेवन किया करें और क्या ना लें ऐसे समय में गाइस candy force capsule लेते समय हमें drink बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए इस capsule को लेने से एक घंटा पहले या बाद में हमें soda या कोई भी cold drink नहीं लेनी चाहिए किसी भी तरह के बीटा ब्लोकर्स यानी ranitidine जैसे aciloc, zintec, femotidine, semitidine या फिर acidic pump inhibitor जैसे omeprazole, जैसे omie, omidi, pentoprazole dsr, rabeprazole dsr, lençoprazole या फिर leosulpride tablet या capsule का सेवन बिल्कुल भी ना करें जिससे शरी में fungus बढ़ने की स्तिती बन जाती है guys candy force capsule को हमें generally खाने या नाश्टे के बाद लेने की सला दी जाती है इस capsule को लेने के दौरान हमें पानी ज्यादा से ज्यादा पीना चाहिए जिससे हमारे skin hydrated रहती है इस capsule को शुरू करने के 2 से 3 दिन में ही हमें नतीजे देखने को मिल जाते है fungal infected area clear होने के साथ ही हमें गलत फैमी हो जाती है कि infection पूरी तरह से खतम हो गया है जैसे ही हम इसे छोड़ते हैं fungal infection फिर से ग्रो कर जाता है इससे उन्हें लगता है कि ये दवा उन पर काम नहीं कर रही इसे हम कहता है recurring fungal infection इसलिए हमें इस capsule को छोड़ने से पहले अपने doctor या pharmacist से सलाज जरूर करनी चाहिए guys generally इस capsule के कोई भी side effect देखने को नहीं मिलते हैं लेकिन जिन लोगों का digestion कमजोर होता है या फिर कुछ भी खाने के बाद में उन्हें acidity या gas की समस्या होती है उन्हें पेट में गडबड या फिर मूँ में छाले होने की समस्या हो सकती है दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like और share करना बिलकुल न भूले और इसी तरह की वीडियो सागे देखने के लिए हमारे चैनल अपना doctor को subscribe भी जरूर कर ले मैं मिलूँगा आपको किसी नए वीडियो में नई जानकरी के साथ तब तक अपना ध्यान रखिए